नमस्ते छात्रों, आज हम कक्षा सातवीं की जो किताब है वसंत भाग दो, इस किताब में लेसन नंबर इलेवन पाठ ग्यारह रहीम के दोहे, इस पाठ का आज हम अध्ययन करने वाले हैं। तो आपके किताब में पेज नंबर 83 पर ये रहीम के दोहे ये लेसन दिया गया है। पिछले कुछ साल में या पिछली कक्षा में आपने कबीर के दोहों के बारे में जानकारी प्राप्त की होगी। उसी प्रकार रहीम ने भी अपने ये दोहे लिखे हैं। कबीर दास ने समाज को मार्गदर्शन करने के लिए, समाज को रास्ता दिखाने के लिए, समाज को सही दिशा दिखाने के लिए दोहे लिखे थे। जैसे कि कांकर पत्थर जोरी से मस्जिद गई बनाई, ताचड़े मुल्ला बांग दे का बहरा हुआ खुदाई, या हिंदुओं की हिंदुआई तुर्कन की तुर्काई, इन दोहन राह पाई। इसी प्रकार कबीरदास ने कई दोहों दोहों के द्वारा समाज में दिखाई देने वाला आडंबर, जाति भेद या कुरीतियाँ, इसके बारे में उपदेश करने का काम किया है। और समाज में जो कुछ अनजान था या लोग उसे नहीं जानते थे, वो मार्ग दिखाने का काम संत कबीर ने किया था। जिस प्रकार संत कबीर ने अपने दोहों के द्वारा लोगों को उपदेश देने का काम किया, उसी प्रकार रहीम ने भी अपने दोहे लिखे और उन दोहों के द्वारा रहीम ने समाज को एक रास्ता दिखाया, समाज को एक मार्गदर्शन किया और समाज को सही दिशा दिखाने का काम किया है। तो इसी लेसन में जो रहीम ने अपने दोहों के द्वारा जो उपदेश किया है वो कौन सा है और उन्होंने क्या जानकारी दी है, ये आज हम अध्ययन करने वाले हैं। तो रहीम के दोहे पेज नंबर 83 पर दिए गए हैं। तो पहले हम रहीम दास के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त करेंगे। आपके सामने जो चित्र दिखाई दे रहा है वो रहीम दास का है। तो रहीम दास के बारे में जानकारी प्राप्त करते समय हमें पता चलता है कि रहीम दास मुगल सम्राट अकबर के शासनकाल के एक महान कवि थे। उनके दरबार में वो कवि के रूप में कार्य करते थे।
उनका पूरा नाम नवाब अब्दुल रहीम खान ई खाना था। उनका पूरा नाम क्या था? तो नवाब अब्दुल रहीम खान ई खाना था। वह अकबर की सभा के महत्वपूर्ण दीवानों में से एक थे, जिन्हें नवरत्न भी कहा जाता है। यानी कि अकबर के सभा के, अकबर के महल में नवरत्न थे और उन नवरत्नों में से एक थे रहीम। रहीम अपने दोहों और ज्योतिष पर लिखे गए किताबों के कारण मशहूर है। तो रहीम ने कई दोहे लिखे हैं और ज्योतिष पर कई किताबें भी लिखी है और उसके कारण रहीम प्रसिद्ध हुए। आज भी हम या आज भी हमें अध्ययन के लिए रहीम के दोहे दिखाई देते हैं या रखे गए हैं। तो ऐसे रहीम दास का जन्म 17 दिसंबर 1556 को पाकिस्तान के लाहौर में हुआ था। आज 21वीं सदी शुरू है, तो 1556 यानी कि 1500 शताब्दी में उनका क्या हुआ है, जन्म हुआ है। रहीम दास जी ने अपने दोहों के माध्यम से जनता की नीति संबंधी बातें बताई और उनका मार्गदर्शन करने का भी प्रयास किया है। यानी कि दोहों के द्वारा रहीमदास ने क्या किया है, तो जनता की जो नीति है, जो उनका व्यवहार है, उसके संबंधी में जो कुछ बातें हैं वो बताने का काम किया है और एक मार्गदर्शन करने का भी प्रयास रहीमदास ने किया है। उनको अवधी, ब्रज, अरबी, फारसी, तुर्की और हिंदी का अच्छा ज्ञान था। उनकी सभी कृतियाँ रहीम ग्रंथावली में समाहित है। यानी कि जो उन्होंने लेखन किया है वह रहीम ग्रंथावली में आपको मिलता है। तो इसी प्रकार रहीम दास ने ये दोहे और कुछ ज्योतिषी पर किताबें लिखी है। उन्हीं में से रहीम ग्रंथावली में से लिए गए कुछ दोहे आज आपके अध्ययन में दिए गए हैं। तो कौन से दोहे हैं वो आज हम देखेंगे। तो रहीम के दोहे, पहले हम उन दोहों का क्या करेंगे, रीडिंग करेंगे। कही रहीम संपत्ति सगे बनत बहु, कही रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत बहु रीत, विपत्ति कसोटी जे कसे तेई साचे मीत। जाले परे जल जात बही, तजी मिनन को मोह, रहीमन मछरी नीर को तऊ न छाड़त छोह। तरवर फल नहीं खाते हैं, सरवर पियत न पान, कही रहीम परकाज हित, संपत्ति सचही सुजान।
थोथे बादर क्वार के, जो रहीम गहरात, धनी पुरुष निर्धन भय, करे पिछली बात। और लास्ट का दोहा है, धरती की सी रीत है, शीत घाम ओ मेह, जैसी परे सो सही रहे, त्यो रहीम यह देह। तो इसी प्रकार ये पांच दोहे यहाँ दिए गए हैं। अभी जो पहला है, कहे रहीम संपत्ति सगे, बनत बहुत बहु रीत। अभी इसमें क्या आए हैं? कुछ नए शब्द आए हैं ना? क्या आए हैं? कुछ नए शब्द आए हैं, जैसे कि कही, कही मतलब कहना, कही मतलब कहना। रहीम संपत्ति, संपत्ति मतलब पैसा, धन। सगे यानी कि अपने लोग। बनत बनना, बहुत अधिक। बहुरीत यानी कि रीत मतलब संबंध। तो रहीम कहते हैं, बताते हैं कि जिसके पास संपत्ति होती है, संपन्नता होती है, धन होता है, पैसा होता है, उसके पास सभी लोग आते हैं, उसके सभी रिश्तेदार होते हैं, उसके कई मित्र होते हैं, उस लोगों के कई दोस्त होते हैं। यानी कि संपत्ति, संपत्ति और संपन्नता में अनेक लोग विभिन्न रीति नीति के या छल कपट से जो लोग होते हैं, ऐसे लोग क्या करते हैं, अपना संबंध बनाते हैं, मित्रता बनाते हैं और रिश्ते बनाते हैं। उसके नीचे की पंक्ति क्या है? विपत्ति मतलब विपत्ति यानी कि कठिन समय, कसौटी। विपत्ति मतलब कठिन समय या कसौटी में जे कसे ते ही सांचे मीत। सांचे मतलब सच्चा, मीत मतलब मित्र, यानी कि विपत्ति कसौटी में, कठिन समय में जो काम आता है वही सच्चा मित्र कहलाता है। यानी कि इस दोहे के द्वारा रहीम दास हमें यही बताना चाहते हैं कि जब तक हमारे पास पैसा होता है, धन होता है या संपत्ति होती है, तब सभी लोग हमारे साथ रहते हैं, हमारे साथ मित्र बनते हैं, हमारे साथ रिश्तेदार बनते हैं। लेकिन जब हमारे ऊपर कुछ संकट आता है, कठिन समय आता है, तब हमारे साथ कोई भी लोग रहते नहीं। लेकिन जो कठिन समय में हमारे साथ रहते हैं वही सही मित्र होते, वही सच्चे दोस्त कहलाते हैं, वही सच्चे रिश्तेदार कहलाते हैं।
सच्चा मित्र वही होता है जो विपत्ति की कसौटी पर खरा उतरता है, मतलब कठिन समय में भी हमारी मदद करता है, वही सच्चा मित्र कहलाता है। तो इसी प्रकार रहीम दास ने इस दोहे के द्वारा यही बताया है कि हमें लोगों की कठिन समय में भी काम करना या मदद करनी चाहिए। कठिन समय में लोगों के साथ नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि अच्छे दिनों में, खुशी के दिनों में सभी लोग होते हैं, लेकिन कठिन समय में कोई रिश्तेदार नहीं होता, कोई दोस्त नहीं होता, और जो होता है वही सच्चा दोस्त कहलाता है। ये यहाँ रहीम दास ने बताया है। इसके आधार पर एक उदाहरण भी बताया जाता है, जैसे कि कृष्ण और सुदामा। आप हमारे एनुअल प्रोग्राम में यह कहानी भी बताई गई थी, है ना, कि जैसे कि कृष्ण और सुदामा ये बचपन के दोस्त थे, और जब बड़े हो जाते तो कृष्ण द्वारकाधीश बन जाते हैं और सुदामा एक गरीब आदमी बन जाता है। तो एक दिन सुदामा की बीवी पत्नी उन्हें कहती है कि आपका मित्र एक द्वारकाधीश है, हमारे इस गरीब परिस्थिति में, इस कठिन समय में वह हमारी जरूर मदद करेगा, आप उसके द्वारका में जाकर जरा उनसे मिलकर तो आइएगा। तब सुदामा क्या करते हैं, तो कृष्ण को मिलने के लिए द्वारका में चले जाते हैं, लेकिन वो कृष्ण को, अपने दोस्त को कुछ बता नहीं पाते और वैसे ही लौट आते हैं। और जाते जाते रास्ते में उन्हें विचार आते हैं कि मेरे मित्र ने मुझे मदद की होती, लेकिन मैंने बताया नहीं। लेकिन जब सुदामा अपने गांव चले जाते हैं तो देखते हैं कि कृष्ण ने उनके गांव को क्या किया है, मदद की है। यानी कि इसी प्रकार जो संकट समय में, कठिन समय में या गरीब परिस्थिति में जो हमारी साथ देता है वही सच्चा दोस्त कहलाता है, सच्चा मित्र कहलाता है। इसीलिए हमें भी क्या करना चाहिए, तो लोगों को मदद करनी चाहिए। कब करनी चाहिए, तो जब कठिन समय होता है, जब कोई परिस्थिति होती है, उसी समय में लोगों की मदद करनी चाहिए। अगला दोहा है, जाल परे जल जात बही, तजी मिनन को मोह, रहीमन मछरी नीर को तऊ न छाड़ती छोह।
जाल परे जा, जल जात बही। जाल मतलब मछली पकड़ने का जाल होता है, उसे जाल कहते हैं ना। जल मतलब पानी, जात बही मतलब बहना, यानी कि मछली पकड़ने के लिए मछुआरे क्या करते हैं, तालाब हो, नदी हो या समुद्र हो, उसमें क्या करते हैं, जाल डाल देते हैं ना मछली पकड़ने के लिए। तजिज मिनन को मोह, है ना, तो वो मछुआरे क्या करते हैं, तो मछली पकड़ने के लिए अपना जो जाल होते हैं वो पानी में डाल देते हैं और वो मछली पकड़ने के लिए बैठ जाते हैं। तो <clears throat> मछली और वो पानी, इन दोनों का क्या होता है, घनिष्ठ प्रेम बताया जाता है या प्रेम होता है। किसका? मछली और जल का। ये, ये दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते, है ना। जैसे कि मछली पानी के बाहर से निकाली जाती है तो वो तड़प कर मर जाती है। तो इसी प्रकार पानी और मछली एक दूसरे के बिना नहीं रहते, एक दूसरे के घनिष्ठ संबंध होते, प्रेम होता है। वो कहते हैं कि जैस जब जाल पानी से डाला जाता है पानी में मछली पकड़ने के लिए, तो जाल पानी से जब हम बाहर खींचते हैं तो क्या होता है, उस जाल से पानी बाहर निकाल जाता है, निकल जाता है। जैसे हम जाल पानी के ऊपर खींचने लगते हैं। परंतु मछली जल को छोड़ना चाहती है क्या? नहीं छोड़ना चाहती। क्यों? क्योंकि वो पानी में रहना पसंद करती है। लेकिन पानी क्या करता है, उस मछली से अलग हो जाता है। तो पानी अलग होने के कारण मछली क्या हो जाती है, तड़प कर मर जाती है। तो इसी प्रकार इस दोहे से रहीमदास यही कहते हैं कि हमें इसी प्रकार के घनिष्ठ संबंध बनाने चाहिए। हाँ, एक दूसरे के ऊपर प्रेम करना चाहिए, एक दूसरे के ऊपर प्यार करना चाहिए। जिस प्रकार मछली और जल का क्या होता है, घनिष्ठ प्रेम होता है, तो एक दूसरे के बिना वो रह नहीं सकते। तो इसी प्रकार इस दोहे के द्वारा कबीरदास हमें ये बताते हैं और वो यही संदेश देते हैं कि हमें गांव के जो लोग होते हैं, हमारे रिश्तेदार होते हैं, हमारे दोस्त होते हैं, उनके साथ हमें इसी प्रकार के संबंध, इसी प्रकार के रिश्ते बनाने चाहिए। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगला जो दोहा है उसे अगले वीडियो में हम देखेंगे। आपको कोई आशंका हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हो। तब तक के लिए धन्यवाद।